अगर आप LPG गैस धारक हैं तो आपका ई केवाईसी कराना ज़रूरी कर दिया गया है। चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का गैस हो, एचपी हो, इंडियन हो, भारत गैस हो, किसी भी तरह का आपके पास गैस कनेक्शन है, अगर आपने ई केवाईसी नहीं करा है तो आपको ई केवाईसी कराना होगा। ई केवाईसी कराना ज़रूरी है, सभी के लिए ज़रूरी है। अगर नहीं कराते हैं तो अगर आपको किस तरह की सब्सिडी मिल रही है तो सब्सिडी बंद कर दी जाएगी। इकतीस तारीख इसकी अंतिम तिथि बताई जा रही है। हो सकता है इसके बाद बढ़े या नहीं बढ़े, लेकिन अभी इकतीस दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। इकतीस से पहले पहले आपको ई केवाईसी कराना होगा। नहीं कराते हैं तो हो सकता है कि आपका जो गैस सिलेंडर है वो अवैध घोषित भी किया जा सकता है। ये न्यूज़ आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, आप चाहें तो इसे यहाँ से पढ़ सकते हैं। सो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप गैस कनेक्शन का ई केवाईसी किस तरह से कर सकते हैं। इसका कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। गैस सिलेंडर का ई केवाईसी करने के लिए आपको जो my L P G dot in की वेबसाइट है इस पर आ जाना है। इसका डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप यहाँ से सीधे इस पर आ जाएंगे। पिछले वीडियो में मैंने इंडियन का केवाईसी किस तरह से करना है उसका प्रोसेस बता दिया था, क्योंकि उसका मोबाइल फ़ोन के माध्यम से किया जाता है। उस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर अगर इंडियन गैस का केवाईसी करना चाहते हैं तो केवाईसी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं भारत गैस और HP गैस का केवाईसी किस तरह से करना है, दोनों का सेम प्रोसेस है। फिलहाल मैं अभी HP गैस का केवाईसी करने वाला हूँ। अब जिस भी कंपनी का आपका सिलेंडर, आपको ये तीन सिलेंडर दिखाई दे रहे हैं, जिस भी कंपनी का आपके पास सिलेंडर है जिसका आप केवाईसी करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको केवाईसी करने का संबंधित कोई भी विकल्प यहाँ पर दिखाई नहीं देता है, इसलिए आपको सबसे पहले यहाँ पर न्यू यूज़र ये दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर अगर आपके पास पहले से अकाउंट बना है तो आप साइन इन करेंगे। फिलहाल अभी हम न्यू यूज़र पर क्लिक कर देते हैं। हमने हमारे सामने इस तरह का एक इंटरफेस खुलकर आ जाता है। यहाँ पर अगर आपके पास LPG आईडी है तो आप डायरेक्ट LPG आईडी डालकर, मोबाइल नंबर डालकर, कैप्चा डालकर प्रोसीड करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप यहाँ से जो आपका राज्य लगता है वो सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में आपका जो डिस्ट्रिक्ट लगता है वो डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। इस ज़िले में जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर होंगे वो पर खुलकर आ जाएंगे। कंज्यूमर आईडी आप, आपकी गैस डायरी पर लिखी हुई होती है, वो कंज्यूमर आईडी आपको यहाँ डालना है। इसके बाद में आपका मोबाइल नंबर जो गैस कनेक्शन के साथ आपने दिया था वो वाला मोबाइल नंबर आप यहाँ डालेंगे। कैप्चा दिखाई दे रहा है, कैप्चा फिल करेंगे, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी आप डालेंगे। इसके बाद में एक पासवर्ड आपको बनाना होगा, कुछ इस तरह का पासवर्ड जो आपको दिखाई दे रहा, ऐसा एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेंगे। पासवर्ड बना लेने के बाद वापस से आपको ऊपर जो साइन इन वाला बटन दिखाई दे रहा, यहाँ पर क्लिक करके आपको दोबारा से यहाँ पर साइन इन करना होता है। साइन इन करने के लिए जो मोबाइल नंबर अभी आपने जिससे रजिस्टर किया था वो वाला मोबाइल नंबर यहाँ डालेंगे। कैप्चा दिखाई दे रहा है, कैप्चा ये जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, कैप्चा आपको यहाँ पर फिल करना होता है। कैप्चा फिल करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आपका आपको मोबाइल नंबर दिखाई देगा, मैंने इसे ब्लर कर दिया है। इसके बाद में आपने जो एक पासवर्ड बनाया है वो वाला पासवर्ड आपको यहाँ फिल करना है। नीचे लॉगिन का बटन दिखाई दे रहा है, लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन होते ही कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपकी LPG आईडी दिखाई दे रही, कस्टमर नंबर दिखाई दे रहा, कस्टमर का नेम, आधार नंबर वगैरह यहाँ पर आपको सब दिखाई दे रहा।
इसे आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, नीचे ओके का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है तो ये यहाँ से हट आएगा। इसके बाद में आप सक्सेसफुली लॉगिन होकर इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपकी सारी डिटेल यहाँ पर आपको देख सकते हैं, आपका नाम पता यहाँ पर सब लिखा हुआ है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है सबमिट ई के वाई सी, लेकिन आपको इस पर क्लिक नहीं करना है क्योंकि बहुत सारे लोग इस पर क्लिक कर रहे हैं। ये दूसरी कंपनी के लिए, यहाँ के लिए आपको इस पर क्लिक नहीं करना है। अब आपको यहाँ पर जो आधार ऑथेंटिकेशन वाला एक विकल्प दिखाई दे रहा है, सिंपली इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। इसे आप आधार ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपके आधार कार्ड नंबर के लास्ट के फोर डिजिट आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, कैप्चा आपको यहाँ पर फिल करना है। ये जो टर्म दिखाई दे रही है इस पर आपको टिक लगा देना है, तो इसको एक्सेप्ट कर लेना है। जनरेट ओटीपी करेंगे, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ऑथेंटिकेशन का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। आपका ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। इस तरह का मैसेज आएगा, ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल। इसके बाद में आपको कुछ समय का वेट करना है, आपको यहाँ पर जल्दी नहीं करना है। हो सकता है एक दो दिन का समय लग जाए। उसके बाद में आपका ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल यहाँ से तो हो गया है, अप्रूव होने में समय लगता है। ये फिर आप अपनी नज़दीकी जो भी डिस्ट्रीब्यूटर है जहाँ से आपका कनेक्शन है, आप वहाँ पर जाते हैं तो आप वहाँ बोल देंगे तो भी वहाँ से अप्रूव हो जाएगा, ऑटोमेटिक भी अप्रूव हो जाएगा। आपको यहाँ पर कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। अब कुछ समय के बाद वापस से आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। उसके बाद में आधार ऑथेंटिकेशन जहाँ पर आपने क्लिक किया था उस पर आपको दोबारा से क्लिक कर देना है। उसके बाद में अगर आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ आ जाएगा your KYC already complete, यानी आपका ई केवाईसी सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब अगर आप आपकी जो सब्सिडी वगैरह जो भी आपको मिल रही थी वो जैसे मिल रही है वैसे ही मिलती रहेगी और आपका कनेक्शन भी वैलिड रहेगा। इस तरह से आप घर बैठे अपने गैस कनेक्शन का ई के वाई सी कर सकते हैं। ये मैंने एचपी गैस का बता दिया है। अगर आप कमेंट करते हैं तो मैं भारत गैस का भी वीडियो अलग से बनाकर बता दूंगा। अब सक्सेसफुली अपना ई के वाई सी कंप्लीट कर लेने के बाद आपको साइन आउट का एक बटन दिखाई देगा ऊपर, उसको आपको क्लिक करके आपके मेन पेज पर वापस से आपको आ जाना है। सो एक आसान प्रक्रिया थी जिसके माध्यम से आप अपना LPG गैस का ई के वाई सी कर सकते हैं। इस वीडियो को उन तमाम लोगों के साथ शेयर कीजिए जो अपना ई के वाई सी करना चाहते हैं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब भी अगर आपके मन में कुछ सवाल रह जाते हैं तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।